नमस्कार दोस्तों स्वागा थे आपका फार्मरोक्स के यूटेब एज़िकेस्टन चनल में आज हम सिखने वाले हैं टाडाजा टैबलेट के बारे में कि जो पूरू स्वेकेंदर उनके दोनों समस्यां को ठीक करने के लिए यूज की जाती है मतलब कि सिखरेपदं की समस्यां कि जिसको हम प्रीमैक्च और दूसरा प्रॉब्लम मतलब की नपन्स सकता कि जिसको हम इरेक्ट्य डिसफंक्षन केते हैं तो दोनों प्रॉब्लम को सौल करने के लिए ये मेडिकेशन जो यूज की जाती है तो उसकी detail study करेंगे आज के lecture में कि जानेंगे कि उसका dose वगरा क्या है उसका main side effects वगरा क्या हो सकती है कौन से warnings रहते हैं और किस तरह से आप उसका सही उपयोग कर सकते हैं तो detail में जानते हैं टाडा जा tablet के बारे में और सीखते हैं उसके बारे में detail में तो ऐसी बहुत सारी दववयों के बारे में आप सीख सकते हैं medicine course के अंदर farmer rocks के अप उपर तो ये course जोइन करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते हैं 901631-2020 पर या फिर हमारी आपको download कर सकते हैं link आपको description box में मिल जाएगी तो बात है topic पे और समझते हैं टाडा जा टाबलेट के बारे में तो ये essay class का medication की जो combination में है कि जो premature rejection और ED की समस्या को ठीक करता है एक दववय जो उसके अंदर है वो है टाडाला फिले की जो 10 mg जितना present है और दूसरे medications के हम बात करें तो डापोक्स 17 की जो 30 mg जितना ये टाबलेट के अंदर present होता है manufacture के हम बात करें तो Linux Laboratories जो उसके manufacture है और उसका headquarters चेन्नाई में है इंडिया के अंदर आगे जानते हैं उसके label के बारे में तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टाडा जा जो उसका brand name है Linux Laboratories उसके manufacture है yellow color की ये tablet साती है और film coated tablet रहती है यहाँ पर आप label के उपर देख सकते है कि यहाँ पर लिखा है कि film coated tablet है और especially जो उसका yellow color है वो yellow color responsible है quinoline yellow करके जो उसके अंदर color याड़ किया गया है उसके करण ये yellow color के tablet होती है label में भी लिखा है कि Indian Pharmacopeya के standards के मिलिग्रम जितना है storage की बात करें तो 30 degree या फिर कम temperature पर ये tablets को store करनी होती है light and moisture से prevent करना होता है schedule age drug के तोर पर ये होती है खास कर कि जिसके करण आपको जो है वो जब भी retail में बेचे जाती है तो उसको prescription के साथ ही जो है वो बेचे जाती है यहाँ पर company की detail आप देख सकते है कि Linux Laboratories जो उसके manufacture है तो यहाँ पर आप देख सकते है कि जो yellow color के tablets जो हमने आगे बात के इस तरह से उसके अंदर quinoline yellow करके जो color है उसके करनी yellow colors के tablet है तो Tadalafil के है तो Tadalafil जो वो PDE 5 inhibitor drug है कि जिसको हम phosphodiesterase 5 inhibitor कहते हैं और sildenafil के तरह ही यह काम करता है बड़ sildenafil से उसकी ज्यादा effect रहती है ज्यादा potent है और long actin है sildenafil के compare में कि जो popularly ED की समझ से अको ठीक करने के लिए use की जाती है उसकी half life हम देखे तो 18 hours जितनी उसकी half life है और duration of actions रहती है 24 से 36 अवर जितनी dapoxidin के हम बात करें तो वो एक selective serotonin reactic inhibitor drug है के जिसको हम SSRI कहते हैं और यह medications खास कर pre-mature ejaculation के समस्या को ठीक करने के लिए use की जाती है कि जो खास कर 18 से लेक कर 64 years के पूरुसों में यूज की जाती है फिर बात करें जो किये के medications के करते हैं जो ejaculation time होता है उसको delay करता है और pre-mature ejaculation को ठीक करने में मदद करता है तो उसी के कारण यह जो medication जो combination में है कि जिसके अदर टाडाला फिल भी है और dapoxidin भी है तो यह सिगरपतन और premature ejaculation जो हम ठीक करती है तो अलग-अलग tablets लेने की ज़रूरत नहीं बढ़ती एक ही tablet लेने से दोनों समझ से आई जो आपकी ठीक होती है तब दोस के हम बात करें तो यह tablet जो खास कर एक tablet खास कर ली जाती है तीस मिनिट पहले रिलेसंस बनने के या फिर अगर एक tablet से नहीं हो रहा है problem solve तो पेसंट जो है maximum दो tablet जो ले सकता है तीस मिनिट पहले पर खास यह दियान रखना है कि दो से ज़्यादा कभी भी tablet ना खाए बिकोज उसके करन जो है बहुत सारे side effects भी आपको हो सकती है working के हम बात करें तो जो टाडल अफिल है वो क्या करता है जो muscles होते हैं उनको relax करता है और जो arteries होती है उनको भी relax करता है जिसके करन blood flow जो वो increase होता है और blood flow increase होने के करन erection बनाए रखने में जो हो काफी मदत होती है और इसके करण वो जो ED की समस्या को ठीक कर देता है और हमारा दूसरा मेडिकेशन की जो है Dapoxetin की जो Serotonin Transporters होते हैं उनकी Activity को Inhibit कर देता है जिसके करण यह क्या करता है Serotonin की जो Action है वो Increase करवा देता है जो Post-Sign-Active Clapped होते हैं वाप पे तो अब जानते हैं उसके Drug-Drug Interactions के कौन सी दवाईों के साथ TADA-Za Tablet जो वो Interactions कर सकती है तो अगर आप Amlodipine ले रहा है Lysinopril को ले रहा है Lossartan, Metaprolol, Riosi, Gout या फिर Tamsulocin जैसी दवाई आप ले रहा है तो उसके साथ Combination में यह Medication को यूजना करें या फिर Nitroglycerine आप ले रहा है Ketoconazole या फिर Hytraconagal Zole जैसे Antifungal दवाई को ले रहा है तो उसके साथ भी यह Medication Combination में यूजना करें फिर Erythromycin, Glytheromycin जैसे Antibiotic को ले रहा है Reformpacin, Phenobarbital या फिर आप Phenatoin ले रहा है तो यह सभी दवाईों के साथ जैसे हमारा यह Medication जैसे वो Interactions कर सकता है उसके करन साइड एफेक्स और बढ़ सकती है या फिर आपको complications हो सकते है तो कभी भी Combination में यूजना करें फिर दूसरी दवाईयों जैसे कि Carbamazepin है Retonavir, Sequinavir, Nelfinavir Tramadol है, Lithium है Nafazol-Ordon है आइसो कार्बोग्जाजीड है या फिर Phenylzine है Salaziline है ट्रेनिसाइप प्रोमीन जैसे दवाईया है तो यह सभी के साथ यह Medication जो वो Drug-Drug Interactions करवा सकती है तो कभी भी Combination ना बनाई उनके साथ फिर उसके कुछ Side Effects हो सकते है जैसे की Dizziness हो जैसा होना सेड़ा क्याने के सीरदर जैसा फिल होना Stomak Pain वाले के पेट में दर्द होना Nausea Vomiting कुछ लोगों को Diarrhea हो जाते है Memory-related problem हो सकती है Back Pain होना Dry Mouth होना यह कुछ Common Side Effect हो सकती है कुछ Serious Side Effects होना देखे तो यह Medical से लेने के बाद आप जो है वो Green Color या फिर Blue Color के बीच में Identifications करना के बार मुस्किल हो जाता है कि मतलबान लोगों कि आपके सामने Green Color भी है Blue Color भी दिया है तो आप जो है वो दोनों के बीच में फरक्स जो है जो होजना ringing in the ear redness होजन आपके face या फिर neck area में snuffy nose या फिर nose लिए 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 के नाक में इसे खूनाना तो यह कुछ Serious Side Effect करवा सकती है तो अगर ऐसी कोई भी Side Effect होती है तो तुरंत आपको यह Medication लेना जो बंद कर देना चाहिए और आपके doctor या फिर pharmacist को inform करना चाहिए फिर warning के हम बात करें तो यह अगर आपको nature related जो समस्थ है जैसे की pigmentary retinopathy का कोई problem है leukemia का कोई patient है anemia का patient है already कान में कम सुनें देता है या फिर hearing loss का patient है heart patient है जिनका blood pressure control में नहीं है एसे लोग यह medication को गभी भी यूज ना करें उसके अलावा समझो कि dapoxatin abuse के अंदर है तो 18 से कम age के patient और 64 से ज्यादा age के लोग यह medication को यूज कभी भी ना करें फिर अगर आपको ऐसा फिल होता है कि चक्कर आ रहा है allergic reactions हो रही है तो तुरंद यह medication को लेना चाहिए वो बंद कर देना चाहिए तो तुरंद डॉक्टर या फिर pharmacist को visit करना चाहिए और दूसरे safe alternative आप ले सकते है contraindications के हम बात करें तो liver problem है blood pressure का problem है kidney खराब है, heart का patient है band penis का issue है irregular heart की rhythm से या फिर patient जो वो stroke का patient है तो यह सभी conditions में भी tadaza tablet को नहीं लेनी चाहिए फिर liver, mental problem, renal impairment, heart failure irregular heart rhythm या फिर किसी को ऐसे सराई की allergy है तो यह सभी conditions में यह medication लेनी के सलाई नहीं दी जाती तो ऐसे ही आप detail में सीख सकते हैं medicine course में pharma rocks के अप उपर कि जैसे हमने आप यहाँ पे tadaza tablet के बारे में सीखा ऐसे बहुत सरी दववयों के बारे में आप सीख सकते हैं तो यह course को join करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते हैं या फिर हमारी आपको download कर सकते हैं link description box में मिल जाएगी good luck and all the best